सबी बंदा बड़ी जन चंक्या आशिरित रेको कृशी चत्रका अभी छिन रूपमा चन्येका बीविन गतिपी दिन्यालने हाम रुप्रैस कृशी संग संबनित बिशंगति एबं व्रश्च चारिता माथी चोटिलो प्रहार आम जनन बानस मां देखकेको कृशी संबनित जिग्याँ सा र उपलव दिलाई आत्मसाथ गरने विशस प्रस्तुती क्रिक्रम ग्रिक्रम क्रिक्रम प्रस्तोते गोपाल आले मगर ऐसे शूरुकरूं आज को खास प्रस्तुती बाटा क्रिशी गणाना अमसार 2016 ले नेपाल मां 38,000,000 क्रिशक परिवार रयको तथेंक सार्व जनी गरेक थियो तीमद्दे 1,000,000 ले खेती पाती ने गरेका छैनन रह यो संख्या अजई बर्दो क्रम मां देखिन सा बिकसी देश अरको तुला नामा हेर ने हो बने छेत्र फलको इसाथ मां यो संख्या क्रिशी पेशा का लागी परियाप्ता देखिन सा तर निती निर्माण गर्न लागी परिका बेक्ती बिमिर्ना समस्यामा जीरे र रूमलियेकाले बर्षेनी अर्वर उपेया बराबरको खाद्येन लगायात क्रिशी जनने बस्तु छिमेकी मुलुक बाट आयात गर्नू पने कीतो एथार्थ हामी माजश देशको दुई तिहाई बन्दा बड़ी जन्चंक्या एश चेत्रमा लागेर पनी एहांको उत्पादनले केई समय का लागी मत्र धान्न सकने अबस्ता सा औरू बागी सबै छिमेकी मुलुक बारत र चिनको भर्मा बस्नू परेको सा एशको मुल कारण ने हामरही अदूर दर्शी निती र नेतितो ने हो इही अदूर दर्शी नेतुर तके कारण नेपाल मा संचालेत क्रिशीका अधिकांग सब परियो जना असपल बनी रेकाशन एशको उधारन केई समय देखी परियाप्त मात्रमा आयात नौदा आम उपबग्ता को बांचामा पाकने तरकारी कती मंगी को छ बनने उधारन लाई लिए पुक्षा एसरी आम उपबक्ता को बांचा मा मंगीनुमा सरकार ले संचालन गरेको कारिकम असपल बन्न को परिणाम हो जसको मार एती बेला उपबक्ता ले भगनु परिर्या को सा एती हेर काटवांड को बजार मा कुनेपनी तरकारी छोई सकनु सैना बिविनना खाल का तरकारी को मंगीले आकास छोए को सा कुख्रा को मासुप किन्नु मन्दा गोल बेडा किन्नु समस्या बही सके को स चामल को भाव मा काव लिपाउन मुस्केल स पचास रुपया को साग खरिद गर्दा दुईजाना को परिवार ले पुर्याउन गार भाय को स प्यास कोत कुरेई न गरूं आलु देखी खुर्शानी सम्म रा चम्सूर पालूं देखी मुला बंटा सम्म को भाव जती मन लागयो उती स अहिले पसली पिछे भाव फरक्स जुन पसली लाई जती मन लागयो उतीने मुल्य लीरे काशन तरकारी बोल देई न ग्राकले मुल मलाई गर ने ठाउसे न सरकार तर निकम मा वही हालेओ एसी ता मुलुक चलाउने हविगत नवाय को सरकार तरकारी को महंगाई मा कसरी ध्यान जाला तरकारी मा भयको मौंगी को विशे अईले नेपाल को लागी पुरानो बनी सक्यों ही जो अस्ती गयको महिना साल पोर पराल जहिले पनी बड़े के हो नेपाली जनताले सास्ती बिहोरे के हुन तेसमा आश्चार्य मानू परने कारण के नहीं सरा तरह एस पाली को तरकारी मा दीखी को मौंगी सुन्दाने आश्चार्य लागने खाल को सा एक पटक यू हेरों अईसाक को सुरुमा ठुलो बर्शार असिनाले तरकारी खेती नस्ट गरे पस्चात तरकारी को मुल्य आकासी न सुरु गरे खो बोट बिरुआ नस्ट हुदा तरकारी को उत्पादन मा कमी आयको किसान को वनाई सा तेस्ते भारत मा सुरुमा बिदान सबाको निर्वाचन का कारण उताबाटापनी आयत गहाटे कुषा निर्वाचन का कारण भारत में तरकारी को मुल्य उच्चा स इती बेला गोलवेडा, काउली, फांटा, बोडी, ग्यूसीमी, करेला, परवल, बिंडी, ब्रकाउली, चम्सुर, साग्र, रायको साग लगायत को मुल्य उच्चा बने कुषा गता बर्षको जेट दुई गते प्रतिकेजी 45 रुपया खुद्रा मुल्य उच्चा बिंडी, ब्रकाउली, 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 पाइरी बजार माँ एक से तीस रुपया समा खुद्रा ब्यापारीले मुल्य असुल गरी रहा है पाइरी बजार माँ तीस रुपया समा खुद्रा ब्यापारीले मुल्य असुल गरी रहा है पाइरी बजार माँ तीस रुपया समा खुद्रा ब्यापारीले मुल्य असुल गरी रहा है पाइरी बजार को काली माटी तरकारी तेथा फलफुल बजार को फनाई सा उत्पादन बईराखे को छा पनी सरकार पटक पटक रटन लाई रहे को छा तरपनी मुल्य बडी रहे को छा जसले गर्दा आम उपबगता अलमालमा परेगासन तरकारी रहो था तेराई आकास सिको छा किना मानी एक डेड माईना बज सिको टोमाटर अरू अर्यो खुर्शानी साक्साब जे अरू एक दम मागो छा एक दम मरका परेगास स्वर्शा दरन लाई एसरी कुणी अउचिते बिना नेपाली बजार मा तरकारीक भाव अच्चम संग महांगीता पनी सरकारी निकाय बेखाव वर जैछा कताई कुणी नियंत्रन छाइना ब्यापारी चित्तो बुद्धो जवाब दीना स्वकी रहेका छेनान बिचाउर्याको भागिया एती बेला चम किये गुषा तिसान संग थोरे मुल्यामा खरिद करियो औनी उपभगता संग मन परी असुलियो ग्रहा करू उजिरी गर्नर आपना गुनासा पुखन कहा जाने नता कुनी जाने ठाउउशा नता कुनी बनने ठाउउने सुनाउने ठाउँ खई सरकार निरी हशा उस्तेई परे दलाल संग मिलेर कमिशन नखाला बनना सकीनन अहीलेको सरकार इजो बंदा आज बड़ी तरकारी उत्पादन गरिरे का चन किसान बाइर बाट आयत नवयको बनू बने दैनिक सयू मेटिक्टन तरकारी आयत बाइरे कुछ एसो भए एति सारो तरकारी मंगीन को कारण के होता एसको एकमात्र कारण सरकारी निकायको निकम बापना मारमा तेहने पर आईको देखिण चाया बच्मांगर जून यो सरकारी निती नियम यो गर्च तो गर्च वार्च वार्च वांच है बिचयों एर बिचयो लैराइट दोला दूलाल राद दीन-दोई राच्चाव वानच शरिन दोलाल जो पर शारा तपला तेसमा विक्रीबाको देखिन्जा रामरो किसम को जून मांचले गवरी हांचानी तो खाने हालका मांचले अधिन नाइस्तो लरू अधा तपलाइसे तो मत्र न अभाईकने यह शिन्माइ काला बदारी उंजे यह तब बास्तमा बन्ने वन्नीं परकारी खरितमा दलाल लाई नियंदरन मा लिनी हो र बजार अनुगमन गरनी हो बनी अईले जुन जात्रा तरकारी बजार मा बढ़ेर गयकुश एसमा केही रात जनताले उक्टे पाउनेशन तर सरकार बलला पनी बल्देईन रा आखाले देखता पनी देखतेईन एती बेला सरकार अंदो रा बहीरोशा एसरी सरकार महंगी को बिशेमा नवलली हो बनी जासरी चोत्वरफी बिरोत्मा जनता उत्रिये काचन एसरी ने महंगो तरकारी बिरोत्मा शरत्मा नवध्यलान अन्न सकिनन इसरी इतरकारी को मुलिय आकासीनु मा सरकारले बिवियर्ण समय मा लेया का कृशी लख्रित योजना रा कारिकम किसान सम्मा पुगन नसकनु को परिणाम हो सरकाहरले संचालन गरेको अधिकांग सक्रिशी कारिकम बास्तविक क्रिशक लाई आकासको फल आखातरी मर वने से भाय कोशा इसता कारिकम पार्टिका नेता कारे करता रपोच वाला हरुको हात बाटा फुतकन सकने इस्तिती अजजे पनी साइना जसली उत्पादन मा लागने किसान लाई एस पिशाप्रती नईरास्ता पोईदा गरेकोशा कि नेपाला क्रिशी उपज मा आत्मनेरवर बनावना गारोच वा कमिशन खाना के लागी क्रिशी उपज आयात गरी देशा कि छा बास्त भिक्ता प्रशंग बाकी नेश हामी संगे रहन होला फिरी रहने सरकार संगी आयका नारा रहा भासन मा युबा र क्रिशी लाई लक्सित गरी बिविनकारिकम ना आयका हैनन कुडामा र नारामा आये पणी कारेनेन को पाटो वने सदै ओजल मा पर्णे करे गोसा आखिर के ले सेक्सा इस सारा योजना कारेनेन को पाटो लाई अनी ऊपभगता मार मा परिटीरणाधा सरकार किना अनुगमन गर दे न हरेक बस्तु तथा सेवमा उपबग्तारू ठगी रहनु परेक्षा, नून देखी सुन और देखी गोट्र आले देखी थालीसम उपबग्ता कुणी न कुणी धंगबाट प्रतारिच्छन, नत राज्यले आपनो भूमिका स्पस्ट्र रूपमा निर्भाहा गर्ना सकेक्षा नत उपबग्ता अधिकार बादी संस्तारूले खबरदारी गर्ना सकेकाशन। मुल्य निर्धारन गर्ने निकाय नौदा तरकारीको बजार अनसार एक रूपता देखी देखी औरको बजारमा मुल्य फरक पर्दा उपबग्ता तरकारीको लागी चरको मुल्य तीर्न आने सरकार छा बने रा महसुस कसरी गरने के अब तरकारी को मुल्य इस्तिर रहन छा वा घर दई जान छा अनि के छा उत्पादन रायात को अबस्ता शेरू श्यो रिपोर्ट असो भाविक तरकारी को मुल्य वرदी मा गोलबई टा अग्रफ मंगती मार आको शा अउयले देश पर गोलबई आको शा बान्शा मां चर्चा उने गोल बेडाले अहले सामाजिक संजाल पनी तता आयको सा एसारी सामाजिक संजाल देखी चोक चोक मा गोल बेडाले चरचा पाउन को एक मात्र कारण हो एसको मुल्य ब्रिद्धी कालिमाटी फलफूल तथा तरकारी बजार मा एक जेट मा गोल बेडा को थोक मुल्य प्रतिकेजी एक से रूपया थियो यो गोल बेडा भांचा सम्मा आईपुगता प्रतिकेजी एक से पचास रूपया बड़ी मुल्य तेरू परने बात देता अहिले आम उपभगता लाई पहारे कुछा अगिलू साथा काली माटी बजार मा गोल बेडा को थोक मुल्य प्रतिकेजी सत्तरी रूपया देखी एक से रूपया समत्यो काली माटी फर्फील तता तरकारी बजार मा एक बईशाक मा प्रतिकेजी औचास रूपया थोक मुल्य रहे को गोल बेडा साथ बईशाक मा शाठी रूपया बबढ़ू एसरे दिन प्रदी दिन बड़ेको गोल बेडाको मुल्य कोहिली घट ने हो अजही ताहा चईना गोल बेडाको मुल्य गता बर्षको दुलनामा तिन से प्रतिसत सम्म बड़ेको कालिमाटी फल्फूल तथा तरकारी बजार को अठ्ञकमा उलेक्सा गता बर्षक जेट मां गोल बेडाको उत्फोक मुल्य प्रतिकेजी 40 रुपया को हारारी मतियो भने एही सम्मेमा आठिक बश एकसे रुपया मां कारवार भायरेकुशा प्रिशी उत्पादन को मुल्य बढ़नू किसान का लागी रामर कुरा हो अहीले गोल बेडा उत्पादन को मुवसम नवैकाले की मुल्य बड़ेक हो असारपची नया उत्पादन बजर मा आउने वैकाले पनी मुल्य घट न सक्षा तरह असुबाबिक मुल्य व्रितिको फाइदा किसान ले लिना सके का चाहिनान। किसान को बारी मा तेही गोलवेडा अहले पनी प्रतिकेजी 30-40 रुपयामा बिखना गारो शा। तरह तेही गोलवेडा बजार मा एक से 40 रुपयामा पनी पाउना मुस्किल शा। निपाल मा उत्पादित गोलवेडाले माग धाना सक्षकी सक्देन भनने बिशेमा पनी सरकारी अधिकारी के बिननना मच्छा। क्रिशी तथा पसुपंची बिखास मंत्रलेको दावी माननी हो बनी आंतरिक उत्पादन लेनी नेपाल को माग धान न सक्षा। तर काली माठी तरकारी था फर्फूल बजार को आया को तथेंक हेरनी हो बनी पचास परच्चत बनना बली गोलवेडा भारत बाट आया थफायको देखिन्छा। पर आयले आई ले अब तवी गोलवेडा ने मनुँः इन्डियाबाद गोलवेडा नहाई ने नेपाल मा बसनियां अले खाने पाल पालता है एंपना थाया को अम्रो शुब्स था ने अजरे जो अचा लोग्शन पालतान ने रएट छाए ने शूखिर चाहे ने उत्पा यो चीज को एति रेट शिमिट रेट तोग देया छाई ना अनि तियो बावु एकदम न्यून दे जान्च गे जान्च कटी ले ब्यती मान्नी ने उन खपा दे ना ते बारा नेपाल मा उत पादन करनी अब किसान अरुने कमें भई शागे ना ते बारा इंडिया बाड़े त काटवन न उपात्यका के सब ना ठूलो तरकारी बजार कालीमाटी मा अये दैनिक एकसे तीस टन सम्मा गोलबेडा खपाद हुन्छा एसमद्दे एकसे टन गोलबेडा भारत बाड़ा आयाद गणूपने कालीमाटी फर्फु तता तरकारी बजार का प्रभक्ता बिनेस्रे प्रभक्ता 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 देखी अशी रह ठुलो गयल मेना चाहिं अशी देखी 90 रुपे का आरारी माई विक्री बाईरे का अगस्ता चा। उत्पादन होंदे आयक सा। रक करी 5,24311 घर परिवारले 15,084 हेक्टर चेत्र पल्मा गोल बैडा खेती गर देखी आयक सा। विभाग का अनसार पहाडी छेत्रमा गोल्वेडा को किसान मुल्य अउसत प्रती किलो सारे एक्टाइस रुब्या पर्षा तरहाई छेत्रमा बार्षिक 90,470 मेट्रिक्टन गोल्वेडा उत्पादन हुदे आयकोशा तरहाई छेत्रमा करीब 5,363,288 घर परिवारले 4,344 हेक्टर छेत्र पल्मा गोल्वेडा खेती गर्दे आयको विभाग को तत्यांकमा उल्लेक्षा उत्पादित गोल्वेडा मदे करीब 2,005,9 मेट्रिक्टन मात्र बिक्रिहुने गरेकोशा करीब 7,009,22 मेट्रिक्टन गोल्वेडा घराईसी प्रविजन का लागी प्रएक मुदे आयकोशा तरहाई मा गोल्वेडा को उत्पादक कत्तो प्रती हेक्टर करीब 2,004,6 किलो शा रर स्वो छेत्र मां गोल्वेडा को उष्षत किसान मुल्य प्रती किलो शारे 15 रूपेया परने गरेकोशा बिभाक को तथ्यां का अनसार हिमालिस छेत्र मां सबेबना कम 2,212 मेट्रिक्टन गोल्वेडा उत्पादन होने गरेकोशा सो चेत्र मा करीब 277 हेक्टर चेत्र पल मा गोल बेडा खेती मुदे आया कुछ हिमाली चेत्र का 8143 घर परिबार एस खेती मा आब ओत शन सो चेत्र मा उत्पादन भयको गोल बेडा मते 1205 मेटिक्टन मात्र बजार मा विक्री हुने गरेको हिमाली चेत्र मा गोल बेडा को उत्पाद को तो प्रती हेक्टर करीब 200,000 किलिर आया कुछ सो चेत्र मा गोल बेडा को अउस्त मुल्य प्रती किलो रू अटाइस परने गरेको विबागले जनाया कुछ एसरी यदा गोल बेडा जती उत्पादन वई राखे कुछ, नेपाल लाई पुगने उत्पादन वई राखे कुछ एसल बए गोल बेडा हमिले किना मोंग मा खरिद गरी राखे का चमत? एसको एक मात्र कारन हो सरकार भंदा बीच वलिया हाभी हुनु गुल्बया एक प्रतिनीदी क्रिशी उपाशो एसरी सबे क्रिशी उत्पादन खरीर गदा हमी पल पलमा ठगी रहेकाशू सरकार ले समय में इसको नीमन रानुगमन नदरनी हो बनी सरकार छब हमी महसुस आम पुपधाले ग्रहनी साइनान आज़ो को लागी क्रिशी सरकार यतिनी कारिकम क्रिशी सरकार कस्तो लाग दैसा तपैको सल्ला रसुजा को अपेक्सा गर दासू कारिकम समद्धी कुने पनी जिग्याशा वा सल्ला सुजा भए हामरो एमेल एडरेस क्रिशी टीबीनीउस2022.com अथवा हामरो शंपर्क नमर 01-3522 मां संपर्क गर्ण सक्नु हुनेशा हाउस्त और को शुक्रबार पुन्या नया विशे बस्तुक साथ उपवस्ते धुने बाता सहित बिदा हुना चाहांचू जयक्रुशी जयकिसान